नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel RPSC maker पर। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने एक से लेकर पच्चीस तक के क्वेश्चन कर लिए थे और जो हमारा टॉपिक चल रहा है इस समय वो चल रहा है M S office M S office में MS word. ठीक है दोस्तों, और दोस्तों जो एम एस ऑफिस और MS word है यह है Patwar के सिलेबस में शामिल है। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। जो भी स्टूडेंट Patwar, Rajasthan police और आर एस सी I T इनकी तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं जिससे आपको हमारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिल सकें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आपका अपना वीडियो। देखो MS word 2010 में डॉक्यूमेंट बाय डिफ़ॉल्ट होता है। किस तरह से होता है? पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन के साथ, एक इंच टॉप मार्जिन के साथ, एक पॉइंट जीरो इंच दाएँ मार्जिन के साथ और उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन सा ऑप्शन फॉन्ट डायलॉग बॉक्स के पोजीशन फील्ड में नहीं होता है? कौन सा नहीं होता है? नॉर्मल, रेज्ड, लोअर और सेंटर्ड। तो दोस्तों इसमें देखो जो डायलॉग बॉक्स है उसमें पोजीशन फील्ड होती है, नॉर्मल होती है, रेज्ड भी होता है, लोअर्ड भी होता है, लेकिन सेंटर्ड नहीं होता है। जब आप आपने अगर MS word सीखा है, ठीक दोस्तों, तो उसमें ये सभी बातें आपको मालूम होगी। ठीक दोस्तों, इतना हार्ड नहीं है। किस कमांड द्वारा डॉक्यूमेंट को डॉक्यूमेंट को सीधे ही ईमेल पर भेज सकते हैं? कौन सी कमांड होती है? प्रिंट होती है, सेव एंड सेंड टू होता है, सेव एंड गो टू होता है, मेल मर्ज होता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सेव एंड सेंड टू। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन, पहले से सेव किए गए डॉक्यूमेंट को किसी अन्य नाम से सेव करने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? दोस्तों यह तो आपको सभी को मालूम है, ये होगा सेव एज। अगर हम पहली बार सेव कर रहे हैं तो उसको केवल सेव से सेव से उसको सेव कर सकते हैं, लेकिन अगर पहले से कोई सेव है कोई डॉक्यूमेंट तो उसको सेव एज के सेव एज से ही उसको सेव कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर है तीस, वर्ड में किस व्यू की मदद से आप टेक्स्ट या ग्राफिक का प्रिंट से पहले पूर्वावलोकन कर सकते हैं? कौन से? इसका दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा print layout, print layout. Question number thirty one, Word 2010 में ड्रॉप कैप सेट करने के लिए अधिकतम कितनी लाइनें हो सकती हैं? तो कितनी लाइनें हो सकती है दोस्तों? तीन, पाँच, आठ, दस। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द दस।
वर्ड डॉक्यूमेंट में गणितीय चिन्ह जैसे डिग्री साइन, ग्रेटर देन और इक्वल टू और ग्रीक लेटर इंसर्ट करने के लिए किसका उपयोग करेंगे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंबल। ये तो सिंपल है दोस्तों। इंसर्ट के अंदर जाके, इंसर्ट जो टैब है इंसर्ट में जाके फिर उसके अंदर जो सिंबल, सिंबल ऑप्शन होता है उस पर क्लिक करके ये सभी साइन हैं ये आप ऐड कर सकते हैं। किस कुंजी की सहायता से सेलेक्ट टेक्स्ट या ग्राफिक्स को हटा सकते हैं? तो किसकी सहायता से? डिलीट की सहायता से। ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। टेक्स्ट को इंडेंट देने के लिए आप टैब के पैराग्राफ ग्रुप में डिक्रीज, डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों ये होगा आपके होम टैब के अंदर। किसमें? जो होम टैब होती है उसके अंदर होता है ये सभी सिस्टम। देखो दोस्तों डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट होता क्या है? देखो दोस्तों जो लाइनें होती है, ठीक दोस्तों, लाइन होती है उनके मध्य जो गैप होता है, उनके मध्य जो गैप होता है इस तरह से ऊपर नीचे की लाइन में गैप होता है, तो वो बढ़ाने और घटाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। डिक्रीज इंडेंट यानी जो दो लाइनें हैं उनके मध्य गैप को घटाना और इंक्रीज इंडेंट दो लाइनों के मध्य गैप को बढ़ाना। फिर क्वेश्चन है थर्टी फाइव, वर्ड दो हज़ार दस में मेलिंग लिस्ट को के नाम से जाना जाता है। तो किस नाम से जाना जाता है दोस्तों? डेटा सोर्स। क्या हो जाएगा? Data source. Question thirty six, समानार्थक शब्दों का शब्दकोश है जिसका उपयोग समानार्थक शब्दों को खोजने के लिए करते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा थीसोर्स। क्या हो जाएगा? थीसोर्स। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, यदि आप अपने डॉक्यूमेंट को किसी अन्य कंप्यूटर पर देखना या प्रिंट करना चाहते हो तो ऑप्शन विंडो के सेव टैब से किस ऑप्शन का चुनाव करेंगे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा अपना embed true type fonts, embed true type fonts. फिर है next question thirty eight, Microsoft Word में सुपरस्क्रिप्ट का अर्थ है। तो सुपरस्क्रिप्ट का अर्थ दोस्तों क्या होगा? करेक्टर को लाइन से ऊपर ले जाना। इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सही इसका राइट आंसर होगा। देखो दोस्तों सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट दो बातें होती है, एक तो होता है सुपरस्क्रिप्ट और एक होता है सबस्क्रिप्ट। देखो आपको मैं दोनों बता देता हूँ। देखो देखो सुपरस्क्रिप्ट क्या होता है, जैसे हमें लिखना हो दस की घात दो लिखनी हो तो पहले लिख लेंगे एक सौ दो। ठीक है दोस्तों, फिर दो को हम सेलेक्ट करके, दो को जैसे ही सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करके फिर हम जो सुपरस्क्रिप्ट है, सुपरस्क्रिप्ट ऑप्शन आता है होम टैब के अंदर, तो सुपरस्क्रिप्ट को इस पे क्लिक करके फिर दो पे हम क्या कर देंगे, इसको सेलेक्ट करके जब सुपरस्क्रिप्ट पे क्लिक कर देंगे तो क्या होगा, जो दो है वो ऑटोमेटिक कहाँ पर आ जाएगा, दस के ऊपर यहाँ पर आ जाएगा इस तरह से। तो दस की क्या बन जाएगी, दस की पावर दो, यानी दस की घात दो बन जाएगी। ठीक दोस्तों, ये तो हो गया सुपरस्क्रिप्ट का कार्य। एक होता है सब स्क्रिप्ट। तो सब स्क्रिप्ट का कार्य क्या होता है, देखो आपको लिखना है मान लो एच टू ओ, ये आपको लिखना है। ठीक दोस्तों, तो ये लिखा कैसे जाएगा, इसको लिखने के लिए पहले आपको करना पड़ेगा एच टू ओ इस तरह से, जो जल का सूत्र होता है एच टू ओ। तो देखो फिर यहाँ पर दो को हम सेलेक्ट करेंगे, केवल दो को सेलेक्ट करके, दो को सेलेक्ट करके फिर दबाएंगे, जो क्लिक करेंगे किस पर, सब स्क्रिप्ट कर, सब जो सब स्क्रिप्ट है उस पर क्लिक करेंगे तो क्या बन जाएगा, एच टू ओ इस तरह से आपके जो टू है वो नीचे आ जाएगा थोड़ा सा, वो बन जाएगा हमारे पास क्या, एच टू ओ जल का सूत्र। ठीक है दोस्तों, फिर है क्वेश्चन नेक्स्ट थर्टी नाइन, निम्न में से कौन सा व्यू माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दो हज़ार दस में नहीं होता है, तो वो हो जाएगा फॉर्मेटिंग व्यू। फिर है क्वेश्चन नंबर चालीस, निम्न में से किस कमांड के लिए एक डायलॉग बॉक्स होता है, तो वो होगा dialog box go to, replace and find. ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, खालिस्तान के द्वारा आप वर्तमान डॉक्यूमेंट की किसी लोकेशन को दूसरे डॉक्यूमेंट या वेबसाइट से जोड़ते हैं, तो दोस्तों ये होगा हाइपर लिंक। यह एक पेज ओरिएंटेशन का प्रकार है, कौन सा है, पोर्ट्रेट, लैंडस्केप, क्या हो जाएगा दोस्तों इसका ए व ब दोनों हो जाएगा, पोर्ट्रेट भी होता है और लैंडस्केप भी होता है। ठीक दोस्तों, देखो पोर्ट्रेट क्या होता है, देखो दोस्तों जो कोई पेज है इस तरह से होता है, ठीक है, खड़ा पेज होता है वो तो होता है पोर्ट्रेट, और लैंड के लैंडस्केप कैसे होगा, लैंडस्केप हो जाएगा इस तरह से, जैसे मोबाइल की स्क्रीन करते हैं ना, ठीक है, ये तो मोबाइल है, ठीक दोस्तों, ये तो है पोर्ट्रेट की अवस्था में, जब मोबाइल होगा आपका, ये मोबाइल या पेज कोई भी मान सकते हो आप, तो ये होगा लैंडस्केप की अवस्था में। ठीक है दोस्तों, फिर है क्वेश्चन फोर्टी थ्री, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है, तो दोस्तों इसका सीधा आंसर बता रहा हूँ आपको मैं। अंतिम पेज के लिए अलग-अलग हेडर फुटर सेट कर सकते हैं। ठीक दोस्तों, अंतिम पेज होगा उसके लिए हम अलग-अलग हेडर फुटर सेट कर सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, ये होगा असत्य। ठीक है दोस्तों, फिर है कट व कॉपी करने पर वह टेक्स्ट कहाँ पर चला जाता है? तो वो हो जाएगा दोस्तों क्लिप बोर्ड में जाता है। वो कट कॉपी करेंगे तो क्लिप बोर्ड में। ठीक दोस्तों, कट कॉपी करते हैं तो क्लिप बोर्ड में जाता है। अगर हम अगर हम इसको डिलीट करते हैं तो वो जाता है रिसाइकल बिन में। वर्ड 2010 में डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट फॉन्ट होता है, कौन सा होता है दोस्तों? कैलिब्री होता है। बोल्ड, इटैलिक, रेगुलर को जाना जाता है, क्या जाना जाता है? ये होते हैं फॉन्ट स्टाइल होते हैं दोस्तों। बोल्ड कौन सा होता है? बोल्ड होता है किसी भी अक्षर को गहरा कर देना, वो होता है बोल्ड। इटैलिक क्या होगा? इटैलिक होता है तिरछा, जैसे बी को इस तरह से लिखा जाता है, बी तिरछा हो जाएगा। रेगुलर, रेगुलर होता है जैसे जस्टिफाई होता है उस तरह से सीधा। ठीक है दोस्तों, किसके द्वारा हेडिंग, सब हेडिंग व बॉडी टेक्स्ट को छुपाया जा सकता है? तो वो हो जाएगा दोस्तों collapse. Question number 48, Microsoft Word 2010 में डॉक्यूमेंट को बंद करने के लिए फाइल मेन्यू में से किस कमांड का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों हो जाएगा क्लोज। 49 क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर बता रहा हूँ, सीधो सीधा आंसर होगा वर्ड विंडो बंद करने के लिए F4 कुंजी का उपयोग किया जाता है। ठीक है दोस्तों, F4 कुंजी का नहीं होगा, एल्ट प्लस एफ फोर का होगा, एल्ट प्लस एफ फोर। फिर है क्वेश्चन 50, गटर मार्जिन होता है, क्या होता है? गटर मार्जिन होता है दोस्तों, इसे प्रिंटिंग के समय पेज के बाइंडिंग भाग में जोड़ा जाता है। तो अपना आंसर होगा ऑप्शन नंबर स। तो दोस्तों आज के हमारे जो 50 क्वेश्चन है वो कंप्लीट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक करें और शेयर करें, वीडियो को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।